ऐसे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं, विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम कमजोर का विलोम शब्द के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे। तो भाई लोगों, वीडियो को पूरा देखें ताकि कमजोर का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कमजोर का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, कमजोर का विलोम शब्द पुख्ता, फौलादी, ताकतवर, तगड़ा, मजबूत, तंदुरुस्त, ताकतवर होता है। कमजोर का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। कमजोर का मतलब यह है जो तय मापदंडों को पूरा करने में सक्षम नहीं है। जैसे एक शारीरिक रूप से कमजोर इंसान वह है जो देखने में काफी दुबला पतला दिखाई देता है, मगर वह हट्टा खट्टा नहीं है, उसे हम कमजोर इंसान कहेंगे। पुख्ता, फौलादी, ताकतवर, तगड़ा, मजबूत, तंदुरुस्त, ताकतवर का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, मजबूत का मतलब होता है जो ताकतवर है। यहाँ पर ताकत शब्द का व्यापक अर्थों के अंदर प्रयोग किया जाता है। मतलब यह है कि मजबूती कई प्रकार की हो सकती है, जैसे शारीरिक मजबूती और मानसिक मजबूती या आर्थिक मजबूती। इस तरह से कमजोर का विलोम शब्द पुख्ता, फौलादी, ताकतवर, तगड़ा, मजबूत, तंदुरुस्त आदि होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।